सो गाइज, चाहे आप टीनेजर हो या आप एडल्ट हो, आप मेल हो या फीमेल हो, white हेड की प्रॉब्लम आज के टाइम पे एक बहुत ही बड़ा कंसर्न बन चुका है। white हेड से बहुत से लोग जो हैं वो परेशान हैं। अब अगर white हेड है और उनकी केयर ना की जाए तो वो blackheads बन जाएंगे। अभी ब्लैक हेड तक सिचुएशन पहुंच गई है, फिर भी उनकी केयर ना की जाए तो स्किन पे पिंपल्स आएंगे, पिंपल्स आएंगे, मार्क्स छोड़ेंगे, मार्क्स धीरे धीरे pigmentation and lot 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 of things. So now आज ही इन चीजों को हमें रोकना है। कैसे रोकना है उसके लिए एक बहुत ही प्यारी सी छोटी सी रेमेडी बताऊंगी। पहली बात, होते कैसे हैं, मतलब what was the issue actually, किस तरह से क्योर करेंगे, डूज एंड डोंट्स, एवरीथिंग मैं इस वीडियो में बताने वाली हूं। सो चलिए विदाउट एनी डिले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back to my channel Jeevan Shaili with Sarika. I hope my family is doing great. आप सभी आपके घरों में बहुत बहुत पॉजिटिव है, बहुत स्वस्थ है। एंड ऑल्सो जो अभी तक हमारी फैमिली का पार्ट नहीं बने हैं ना गाइज, don't miss it. आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए। Also hit the bell icon so that कि आपको अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन जरूर से मिल पाए। और अगर वीडियो आज का अच्छा लगे तो guys press the press the like button. Yes, I think अभी तक प्रेस कर भी दिया होगा। सो, चलिए बहुत डिले नहीं करते हैं और आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो यस गाइज, देखिए हमारी जो स्किन है, देखिए सबसे पहली बात आपको आपके माइंड में सेट करनी है, for the whole body we have a pores, right? And वो मतलब this is a natural, वो एक हमारे लिए इस, इसलिए बने हैं सो that कि हमारी बॉडी जो है वो ऑक्सीजन ले सके, ठीक है। सो, सबसे पहली बात तो पोर्स सभी के स्किन पे होते हैं, राइट? अभी देखिए होता क्या है कि बहुत ज़्यादा स्वेट आने की वजह से, या आप ये कहिए कि, अ, you know जब हमारी स्किन में डर्ट किसी तरह का, मतलब कोई you know बाहर का पॉल्यूशन आजकल इतना ज़्यादा है, तो वो जब चीज़ें आपकी स्किन में उन पोर्स में चली जाती हैं तो क्या होता है, वो पोर्स को क्लॉग कर देती हैं। आपका मतलब ऐसा होता है ना, लाइक, अ, घुटन, घुटन जिसको हम बोल सकते हैं, बट येस स्किन हमें बोल नहीं रही है, वो चीज़ें हमें दिखा रही है कि भाई साहब सही टाइम आ गया है, आप इसका केयर करें, लेकिन स्टिल हम लोग इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है। इग्नोर नहीं करना है, आपकी स्किन यार सांस नहीं ले पा रही है, ट्राई टू अंडरस्टैंड this, उसको ट्रीटमेंट की जरूरत है। And also we are blessed with natural herbs, we are blessed with natural things. देखिए आप मानिए या ना मानिए, ठीक है, नहीं मान रहे हैं तो आज से मानना स्टार्ट कर दीजिए कि हर्ब्स हमारे लिए इतनी मैजिकल चीजें हैं गाइस, बस इनका सही यूज और सही समय पर यूज करना है। सो देखिए अभी हमें जो आज की रेमेडी बता रही जा रही हूँ, blackheads, white heads, क्योंकि white हेड ही बाद में जब वो dirt, you know white head आपको एक साइन देता है, आफ्टर that वो blackheads बन जाते हैं, ठीक है।
और फिर हमें मतलब हमारी जो वो चीज़ें हैं, एक तो उनको क्लीन आउट करेगा, जो जो पोर्स ओपन हो गए हैं उनको निकालेगा, ऑल्सो जो श्रिंकन अप करेगा उन, उन पोर्स को। एंड ऑल्सो जो तीसरा इफेक्ट आपको जो एक लास्ट में टिप दूंगी, अगर इसी सेम चीज को आप एक छोटी सी ट्रिक के साथ करते हैं, आप देखिएगा आफ्टर यूजिंग, आज मैंने ये फेस मास्क जस्ट अभी आ, मैंने वीडियो शूट करा and I am just coming, और सिर्फ मैंने मॉइस्चराइजर इस टाइम फेस पर लगा रखा है। आपको आपकी स्किन बहुत ही सबल एंड ऑल्सो लिफ्टन अप लगेगी, राइट। सो चलिए बताती हूँ क्या क्या लेना है। सो देखिए, इस फेस मास्क को बनाने के लिए आपको चाहिए मैश्ड बनाना। देखिए सबसे पहली बात, बिल्कुल भी आलस नहीं करना है गाइस। ये जो फेस मास्क है आपको फ्रेश बनाना है, फ्रेश लगाना है। Don't store this. Five minute का टाइम है, अगर आप अपने अपने आप के लिए, अपनी स्किन के लिए पांच मिनट नहीं निकाल सकते ना यार, तो क्या ही बोलूं, ठीक है। आप बनाना लीजिए, हाफ से भी हाफ बनाना इज इनफ. उसको मैश कीजिए अच्छे से। इफ यू वांट आप यहाँ पर मिक्सर ग्राइंडर का यूज कर सकते हैं, मैंने नहीं करा है बट मुझे लगता है मैंने गलती कर दी थी क्योंकि वो ना थोड़ा मतलब you know ऐसे गिर रहा था। सो आप मिक्सर ग्राइंड कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको बनाना को अच्छे से मैश कर लेना है। देन जो सेकेंड इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड ऑन करेंगे guys, that is your liquorice powder. पूरी डर्ट है उसको निकालेगा, राइट right? मतलब यहां पर मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी रहेगी गाइस कि आपको मुलेठी पाउडर ही यूज करना है। आप यहां पर half tablespoon is enough, क्योंकि हम इसे सिर्फ एक बार के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। आपने इसमें मुलेठी पाउडर डालना है, दोनों चीजों को अच्छे से ब्लेंड आउट कर लेना है। अभी देखिए, in case I am already always, मतलब हमेशा आपको ये बोलती हूँ यार टेंशन नहीं लेनी है बस, you know skin आपकी अंदर की खुशी को ना आप अगर दिखाना चाहते हैं ना, वो स्किन पर ही दिखती है, राइट। सो आपको क्या करना है, इन केस अगर नहीं है तो नो नीड टू वरी, ऐसे परेशान होने वाली बात नहीं है। आप इसके ऑल्टरनेट में दो चीजें बताऊंगी जो ले सकते हैं, that is number one sandalwood powder. Sandalwood powder ले लीजिएगा, वो भी नहीं है तो लास्ट ऑप्शन बेसन, ठीक है। ये तीनों चीजें मैंने बता दी है, फर्स्ट प्रायोरिटी बता दी है, नहीं है तो सेकंड एंड थर्ड प्रायोरिटी पर जाइए एंड एक अच्छा सा पैक बना लीजिए। अभी बताते हैं, चलिए अब इसका प्रिपरेशन कैसे करना है। First of all guys, wash your face always, क्योंकि बहुत सा डर्ट ऑलरेडी फेस पे रहेगा, उसके ऊपर फेस पैक चिपका लेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा, राइट। सो आलस नहीं करिए, फेस को अच्छे से क्लीन आउट कीजिए। देन ऑल्सो एकदम फेस वॉश लगाकर पैक नहीं लगाना है, गिव अपनी स्किन को थोड़ा सा टाइम दीजिए, उसको पैट ड्राई कीजिए, देन आपका फेस पैक रेडी है। फेस पैक को फे, फेस पर लगाइए। अभी देखिए लगाने का प्रोसीजर क्या है। पहले आप एक बार लगाएंगे, ठीक है, फाइव मिनट्स रुकिए। मैं कहूंगी If it is possible, अगर आपके पास थोड़ा सा भी वक्त है तो आप इसको थ्राइस, तीन बार अपनी स्किन पर लगाएंगे। बिल्कुल हल्की परत सूखने दीजिए, सेकेंड परत सूखने दीजिए, थर्ड, थ्री लेयर्स में हमने इसको लगाया। अभी देखिए, मैंने बोला था स्टार्टिंग में कि एक टिप दूंगी। जब आपने तीनों परत लगा ली, अभी आप अगर अपने फेस को, मैं अदरवाइज तो पैक में ऐसे कहती हूँ पैक लगाइए, आप अपना म्यूजिक सुनिए, कुछ काम कीजिए, डांसिंग वांसिंग कीजिए, एंजॉय कीजिए, लेकिन इस पैक में रेस्ट मोड, रेस्टिंग मोड पे थोड़ी देर के लिए जाना होगा। अगर आप चाहते हैं आपका फेस अपलिफ्ट करे, इस, इस पैक को लगाइए, इस तरह से अपनी स्किन को रखिए ताकि फेस आपका अपलिफ्ट हो, वो टाइटनिंग इफेक्ट आपको बनाना से मिलेगा। तो आपने इस पैक को आफ्टर थ्री लेयरिंग लगाने के बाद इस पैक को फाइव टू सिक्स मिनट, अ, मतलब अपने फेस को अपवर्ड डायरेक्शन में करते हुए लेट जाना है, राइट। लेटने के बाद जब ये बिल्कुल सूख जाए, what you have to do is dip your finger on, uh, on water, right, on I mean lukewarm water, जो आपका नॉर्मल टेम्परेचर होता है, and then massage your skin properly. देखिए मसाजिंग स्टेप्स हर वीडियो में बताए गए हैं, हर जगह बताए गए हैं। नॉर्मल मसाज कोई भी वीडियो पुराना उठाएंगे पता चल जाएगा, अदरवाइज आप I know आप सब लोग जानते हैं। अच्छे से फेस को मसाज कीजिए, वॉश ऑफ कर दीजिए। वॉश ऑफ करने के बाद never ever skip two more most important steps, that is क्या करना है आपको, आपको उसके बाद में टोनर लगाना है। एज अ टोनर मैं सुजेस्ट करूंगी गो फॉर रोज वाटर, मतलब कुछ भी नहीं है तो रोज वाटर होगा, रोज वाटर पे जाइए, कोई फालतू टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, रोज वाटर लगाइए। मॉइस्चराइजर में जो भी मॉइस्चराइजर अवेलेबल है जो यूज करते हैं already, otherwise go for aloe vera, that is best. देखिए मैं आज के टाइम पे rose water and aloe vera gel he use कर रही हूँ, इसीलिए मैं आपको यही सजेस्ट कर रही हूँ। Rest it's totally up to you, जो भी आपके पास है वो आप यूज कीजिए, right. And trust me, result देखकर आप खुद हैरान हो जाएंगे, सीरियसली बोल रही हूँ, रिजल्ट देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे मेरी तरह, ठीक है। अभी दे, बता देती हूँ यूज कितना करना है। So yes, this is very natural, so you can use twice in a week. Also आप ये कहें कि एक बार पैक लगाया और असर नहीं दिख रहा है, या असर दिख गया तो आप क्या करें, उसको छोड़ दें, ठीक है। उसके बाद आप कहें कि चलो जब अब दोबारा प्रॉब्लम होगी तब, नो गाइज नेवर। आपको इसको कंटिन्यूअसली कुछ दिन यूज करना है सो that कि अपकमिंग प्रॉब्लम भी आपके साथ में ना आए। सो I hope guys आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज यार चैनल को आगे शेयर करो सो that कि हमारे और फैमिली, इस फैमिली को हम एक ह्यूज बिग फैमिली में कन्वर्ट कर सके। सो, मिलती हूँ गाइज नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye everyone.